सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है। आप अपना प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद ही इन्वेस्ट करना, मेरे बातों पे कुछ मत करना। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट करो। सेकंड चैनल हमारा यहाँ पे भी लगातार अपॉर्चुनिटीज आती रहती है, तो यहाँ पे भी आपको लाइक करना है, शेयर करना है एंड सब्सक्राइब करना है। टेलीग्राम चैनल आप ज़रूर से ज्वाइन कर सकते हो। लगातार यहाँ पे अपडेट्स आ रहे हैं कि कौन सा शेयर कैसा परफॉर्म कर रहा है, कैसा न्यूज़ है, क्या है और आगे क्या करना है, सब कुछ यहाँ पे आपको अपडेट मिलता रहेगा, ठीक है। आप ज़रूर से इसे देख सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो एंड TWITTER पे भी आप फॉलो कर सकते हो। अब यहाँ पे इन सब का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के अबाउट में अगर आप जाओगे तो आपको मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे मैंने डिस्कस किया था नालको, कब डिस्कस किया था, लगातार यहाँ पे आप देखो लगातार दो वीडियोस, यहाँ पे एक तीसरा वीडियो, दूसरे चैनल पे भी मैंने जो है नालको को डिस्कस किया होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी डिस्कस किया था। एंड उसके बाद आप देख सकते हो आज नालको जो है अराउंड ढाई परसेंट ऊपर है। गेल अगर आप देखोगे, गेल मैंने डिस्कस किया था रिसेंट वीडियो में, आप देख सकते हो गेल कितना ऊपर है, one point five two percent. SAIL, SAIL मैंने डिस्कस किया था परसों, यहाँ पे देख सकते हो वन डे अगो, ये कितना परसेंट ऊपर है आप देख सकते हो three point four five percent. Tata steel, Tata steel मैंने अराउंड पाँच छः दिन पहले डिस्कस किया था, ओके सो इस चैनल पे यहाँ पे आप देख सकते हो टाटा स्टील ये कितना ऊपर है फाइव परसेंट। एंड यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है will discuss in the evening video, मतलब शाम के वीडियो में इसके ऊपर बात करने वाले हैं। जिस वीडियो में आप देख रहे हो आज हम बात करने वाले हैं टाटा स्टील के ऊपर। तो यहाँ पे आप पहले चार्ट देखो, यहाँ पे पहले जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि किस तरह से अपॉर्चुनिटी बन रही है, जो अपॉर्चुनिटी मैंने आपको दिखाया था वो अपॉर्चुनिटी जो है उस तरह से एक्ट नहीं किया अकॉर्डिंगली। एंड उसके बाद जो है मार्केट में एक बहुत बड़ा फॉल आया, आपको फॉल पता होगा, मैं थोड़ा जूम कर लूँ, आपको दिख भी रहा होगा इस कैंडल में अगर आप देखोगे पाँच परसेंट, फाइव पॉइंट एट मतलब छः परसेंट, छः परसेंट का फॉल आया। एंड जो सेटअप हमारा बना था वो बिगड़ गया, स्टॉप लॉस जो थे वो हिट हो गए। लेकिन पैनिक सेलिंग मैंने पहले भी कहा हुआ है, ठीक है, अगर आप पहले वीडियोस मेरे देखते हो लगातार तो आपको पता होगा मैं हमेशा बोलता हूँ मैं कभी भी पैनिक सेलिंग नहीं करता हूँ। अगर कोई स्टॉक गिर रहा है and the reason behind that is market sentiments या फिर आप कह सकते हो कोई बैड न्यूज़ जो ओवरऑल मार्केट को अफेक्ट कर रहा है, उस केस में जो है मैं यहाँ पे पैनिक सेलिंग में एग्जिट नहीं करता हूँ, मैं वेट कर लेता हूँ, क्योंकि आपको एक शार्प रिकवरी देखने को मिलती है। और यहाँ पे आज हमें देखने मिली। वैसे इसका एक बहुत सिंपल लॉजिक है, मैंने एक जोन यहाँ पे बनाया था, ठीक है, यहाँ पे इस जोन को आप देख सकते हो। अभी ये जोन बहुत इंपॉर्टेंट है, this zone is actually very important and इसी के ऊपर आपका पूरा अपॉर्चुनिटी, मेरा जो अपॉर्चुनिटी मैंने यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ जो मैं, वो इस पूरे जोन के ऊपर ही बेस्ड है। ओके, सबसे पहले मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पे समझा रहा हूँ कि ये जोन एक्चुअली क्या मायने रखता है। सबसे पहले रेजिस्टेंस एक दो तीन चार, ठीक है, चार हो गए। उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, एक सपोर्ट, ठीक है, ये सपोर्ट हो गया, ठीक है, यहाँ पे चार रेजिस्टेंस हुए थे।
एक सपोर्ट, दूसरा छोटा सा सपोर्ट, तीसरा सपोर्ट एंड ये चौथा यहाँ पे सपोर्ट, मतलब चार सपोर्ट। तो यहाँ पे एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल है एंड यहाँ से हमें जो है आपको लगा, आप अगर देखोगे तो लगातार यहाँ पे आपको बाइंग प्रेशर भी दिख रहा है। और आज का जो ग्रीन कैंडल है इसमें एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम है, ठीक है, ये बात तो हो गई। अब दूसरे पे चलते हैं। अगर आप इस पे देखोगे, ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो लेवल था जहाँ से ब्रेकआउट हुआ था, जो आप कह सकते हो कि एक ब्रेकआउट रिटेस्ट लेवल था, उस ब्रेकआउट रिटेस्ट लेवल को ब्रेक करने के बाद ये जो कैंडल ने ब्रेक किया था इसके हाई वॉल्यूम के साथ, तो यहाँ पे एक उसके बाद और एक अच्छी तेज़ी आई थी एंड उसने जो है इस लेवल को ब्रेक किया था। अब ये क्या है, ये है मंथली का रेजिस्टेंस लेवल, ठीक है, मंथली रेजिस्टेंस है, मैं आपको दिखाऊंगा चल करके। तो ये जो जोन है, यह ये जो है फिर ब्रेक कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो लेवल था जहाँ पे रेजिस्टेंस आया था, फिर सपोर्ट आया था और उसके बाद यहाँ पे रेजिस्टेंस आना चाहिए, लेकिन अभी इसको ब्रेक करता हुआ दिख रहा है, ठीक है। एंड मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ठीक है, आज मुझे कुछ काम है इसलिए मैं वीडियो को ड्यूरिंग मार्केट आवर बना रहा हूँ, ठीक है। तो हो सकता है प्राइस में थोड़ा फ्लक्चुएशन हो, आगे पीछे हो जाए प्राइस, ठीक है। और बाकी अपॉर्चुनिटी लगभग सेम रहने वाला है क्योंकि आप देख सकते हो डेढ़ बज गए हैं एंड अब अगर वॉलेटिलिटी आएगी भी तो एकदम लास्ट मार्केट आवर्स में आएगी, क्योंकि डेढ़ बजे के बाद आप देखोगे ज़्यादातर टाइम मार्केट शांत हो जाता है, फिर जो वॉलेटिलिटी स्टार्ट होती है वो ढाई पौने तीन बजे से स्टार्ट होती है। तो जो भी हो, बाकी अगर कोई भी ड्रास्टिक चेंज आता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, उसके लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। ओके, सो मैं ये कह रहा था यहाँ पे कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इस लेवल के ऊपर जो यहाँ पे रेजिस्टेंस था, जो बाद में सपोर्ट बना, उसके ऊपर क्लोजिंग मिल रही है एंड नाइन डेज का मूविंग एवरेज जो है उसके ऊपर भी हमें क्लोजिंग मिलता हुआ दिख रहा है, which is a very positive sign, ठीक है। तो यही अपॉर्चुनिटी है। और बाकी ये तो हो गई डेली टाइम फ्रेम की बात। अब आ जाते हैं हम वीकली टाइम फ्रेम पे। अगर आप वीकली टाइम फ्रेम पे आओगे तो आप देखोगे दिस वन इज एक्चुअली, ठीक है, जो मैं आपको मंथली रेजिस्टेंस कह रहा था, मैं इसी की बात कर रहा था अराउंड, ठीक है। अगर आप इसमें देखोगे तो क्या हुआ, यहाँ पे ब्रेक हो गया था, लेकिन मार्केट खराब था, सेंटिमेंट खराब था, इसी वजह से ये रिटेस्ट करने नीचे आया। एंड अब ये रिटेस्ट करने के बाद ये फिर से जो है, रिटेस्ट करना नहीं कहेंगे और रिटेस्ट दूसरे सेंस में कहेंगे, लेकिन हाँ ये नीचे आया एंड वापस अभी जो है सपोर्ट मिल रहा है। मंथली पे आओगे तो मंथली पे भी आपको जो है वही सेम लेवल दिखेगा जो मैंने आपको बताया, ये देख सकते हो यहाँ पे रेजिस्टेंस आ रहा है, ठीक है। बाकी अब वीकली पे आता है एंड मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे बहुत ध्यान से तो आपको पता चलेगा this one is shoulder, this one is head and this one is shoulder. मतलब यहाँ पे मैं थोड़ा सा अगर इसे ऊपर कर लूँ तो अब आपको समझ में आएगा this one is shoulder, this one is head and this one is shoulder. तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न जिसे हम कहते हैं वो यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। And head and head and shoulder pattern जो है उसका ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हुआ एंड अब जो है रिटेस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी बनती है एंड उस हिसाब से मैंने जो है कुछ टारगेट्स सेट किए हैं अपने हिसाब से। आप अपने हिसाब से इसे चेक करना, ठीक है, अपने हिसाब से आप इसे चेंज करो, कोई रिकमेंडेशन मैं नहीं दे रहा हूँ। My first target would be one eighty one, second target टू ज़ीरो टू मतलब दो सौ के आसपास and third target is two twenty. ठीक है, एंड पूरा अगर आप गेंस देखोगे तो 44-45% गेंस आ रहा है। और अगर आप यहाँ से इसके बजाय यहाँ से देखोगे जहाँ पे प्राइस है तो इट इज़ 50% गेंस। तो ठीक है, एंड ऑब्वियसली ये बहुत ज़्यादा मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत मोमेंटम के साथ अचीव होगा, नहीं बिल्कुल नहीं, 50% ज़्यादा है तो आपको इसे लंबे टाइम के लिए रखना होगा। तो I am planning this for positional और लॉन्ग टर्म, ठीक है, आप दोनों में से कोई भी देख सकते हो। Positional means around one year and long term means around two से दो से तीन साल, ठीक है। बट हाँ, मैं स्विंग इसमें नहीं करने वाला हूँ, मैं अपना पर्सनल आपको व्यू बता रहा हूँ, ठीक है। और आप अपने हिसाब से इसे जिस तरह से चाहो देख सकते हो, जिस तरह से चाहो आप इसे अपने हिसाब से लेवल्स को आइडेंटिफाई करके अपॉर्चुनिटी देख सकते हो, लेकिन प्रॉपर रिसर्च करने के बाद ही कुछ करना। स्टॉप लॉस के बारे में बताता हूँ मैं, जो पोजिशनल बेसिस पे जो है यहाँ पे जो चाहते हैं, ठीक है, वो अपने हिसाब से आप स्टॉप लॉस देख सकते हो। बट मैं मैं अगर पोजिशनल करूँगा तो मेरा स्टॉप लॉस इस जोन के नीचे अगर क्लोजिंग मिल जाती है या फिर इस लाइन के नीचे, ये जो लेवल है इस लेवल के नीचे, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा कंसोलिडेशन का एरिया है, इसके नीचे अगर क्लोजिंग हमें मिल जाती है तो यहाँ से जो है एक बहुत आप कह सकते हो, अगर मैं एक जोन बनाऊँ यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे देखोगे, ठीक है, इस जोन के ऊपर आप देखो, ठीक है, इस जोन के ऊपर देखोगे तो यहाँ पे कंसोलिडेशन है, यहाँ पे कंसोलिडेशन है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन है। तो अगर इसके नीचे क्लोज हो जाता है, ठीक है, इसके नीचे या इसके नीचे आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से जो है इसे देख लेना, तो इसके नीचे क्लोज होता है एंड कंफर्म होता है, रेड कैंडल में क्लोजिंग एंड दूसरे रेड कैंडल में कंफर्मेशन अगर हमें मिलता है तो यहाँ पे जो है पोजीशंस आप जो है ट्रिम कर सकते हो, क्योंकि इसका मतलब है कि इसमें फर्दर और कंसोलिडेशन होना बाकी है। बाकी लॉन्ग टर्म के हिसाब से जो है यहाँ पे मैं किसी भी तरह से जो है कोई टारगेट्स या स्टॉप लॉस तो नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। लॉन्ग टर्म बेसिस पे जो है बस ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ करूँगा मैं, और थोड़ा जब मुझे लगेगा तब मैं प्रॉफिट बुक करूँगा। सब कुछ मैं अपडेट करने वाला हूँ टेलीग्राम चैनल पे। बट एंड करते हैं अब वीडियो को, बहुत लंबा वीडियो हो चुका है मेरे हिसाब से। बाकी रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, प्रॉपर रिसर्च करने के बाद ही कुछ करना, अपने लेवल्स आप खुद ड्रॉ करो, ठीक है, एनालिसिस करने के बाद। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में किसी नए एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद एंड thanks for watching.